इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे श्रीलंका में जो फाइनेंशियल और economic crisis चल रहा है उसके क्या कारण है। तो चलिए शुरू करते हैं फाइनेंशियल एजुकेशन का ये एपिसोड। मेरा नाम है सोनू पटेल और आप देख रहे हैं Marketnama. Sri Lanka के financial crisis और economic crisis के बहुत सारे कारण हैं। तो पहला जो कारण है वो है श्रीलंका का एक सेक्टर पे पूरा डिपेंडेंट होना। तो श्रीलंका का जो इकोनॉमिक है वो टूरिज्म सेक्टर पे पूरा डिपेंडेंट था। तो 2020 में जब कोरोना आया, कोविड आया, उस कारण जो पूरे देश में, पूरे वर्ल्ड में लोग अपने अपने घर में कैद हो गए थे, इसीलिए लोग ट्रैवल नहीं कर रहे थे, लोग इधर उधर घूम नहीं रहे थे, जिससे टूरिज्म सेक्टर पे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ा। लगभग टूरिज्म सेक्टर बंद पड़ा था। इसका बहुत सारा इम्पैक्ट पड़ा श्रीलंका पे, क्योंकि श्रीलंका का जो इकोनॉमिक है, इकोनॉमी है, उसी पे डिपेंडेंट था। तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा कारण रहा है श्रीलंका के economic crisis और financial crisis पे। दूसरा जो कारण है वो है हाई डेट का। तो श्रीलंका बहुत ज़्यादा कर्ज हो चुका है। श्रीलंका जो देश है उस पर लगभग अगर टोटल की बात करें, जो टोटल कर्ज है वो इक्यावन बिलियन डॉलर का कर्ज है। तो ये जो टोटल जो कर्ज है उसमें सात बिलियन डॉलर श्रीलंका को इस साल रिपेमेंट करना है, यानी इस साल चुकाना है, जिससे भी श्रीलंका ने कर्ज लिया है। लेकिन क्योंकि श्रीलंका के पास पैसे ही नहीं है, इस कारण ये जो सात बिलियन का जो कर्ज चुकाने का जो रिपेमेंट है उसको गवर्नमेंट ने अभी स्टे स्टे लगा के रखा है, क्योंकि उनके पास पैसे ही नहीं है। और 2026 तक श्रीलंका को 25 बिलियन डॉलर का कर्ज रिपे करना है, जो टोटल कर्ज है इक्यावन बिलियन डॉलर का। तो एक जो कर्ज होता है, क्योंकि सभी लोग कर्ज लेते हैं, जो देश होती है पूरे वर्ल्ड में सभी देश कर्ज लेते हैं, तभी उनका काम चलता है। 2026 तक श्रीलंका को 25 बिलियन डॉलर का कर्ज रिपेमेंट करना है, जिसमें से जो उसका टोटल कर्ज है इक्यावन बिलियन डॉलर का है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ श्रीलंका ही एक देश के तौर पे कर्ज लेती है, दुनिया का हर एक देश किसी न किसी से कर्ज लेता है, चाहे वो कोई आईएमएफ जैसा संस्था हो, चाहे वो वर्ल्ड बैंक जैसे संस्था हो, चाहे कोई दूसरा देश से कर्ज लेती है। श्रीलंका ने भी कर्ज लिया था जिसको वो सही से मैनेज नहीं कर पाए। तो जो economic crisis और financial crisis और government instability का एक दूसरा सबसे बड़ा कारण है डेट का। तो किसी के लिए भी डेट सही नहीं होता है, चाहे वो कोई देश हो, चाहे वो कोई कंपनी हो, चाहे वो कोई व्यक्ति ही क्यों ना हो। अगर आप उसको सही से मैनेज नहीं कर पाएंगे तो आप एक बैंकरप्ट हो जाएंगे, जैसा श्रीलंका अभी हो चुका है। तीसरा जो कारण है वो है फॉरेन रिजर्व का कम होना, क्योंकि किसी भी देश के लिए फॉरेन रिजर्व बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। तो ये अगर कम होता है तो किसी भी देश के लिए मुसीबत हो सकता है। तो क्योंकि जो गवर्नमेंट ऑफ श्रीलंका है उसके द्वारा बताया गया है कि जो फॉरेन रिजर्व बचा हुआ है श्रीलंका के पास वो सिर्फ और सिर्फ 25 मिलियन डॉलर का ही है। तो अगर आप सोच सकते हैं कि 25 मिलियन डॉलर का ही रिजर्व बचा हुआ है श्रीलंका के पास, और श्रीलंका पे जो कर्ज है जो इस साल श्रीलंका को चुकाना है वो 7 बिलियन डॉलर का है, तो एक बहुत ही बड़ा गैप है। तो वो अपना डेट नहीं रीपे कर पा रही है, तो कैसे वो और भी जो ज़रूरत की चीज़ें होती है जैसे कि खाना हो गया, medicine हो गया, fuel हो गया, वो कैसे इंपोर्ट कर पाएगी दूसरे देश से। क्योंकि अगर आप किसी को जो पहले से आपने कर्ज लिया है उसको अगर पेमेंट नहीं करेंगे तो वो दूसरा जो देश है वो भी आपको कोई सामान नहीं देगा। तो तीसरा ये बहुत बड़ा कारण है श्रीलंका के इस क्राइसिस का, फाइनेंशियल और economic crisis का। चौथा जो कारण है श्रीलंका के फाइनेंशियल और economic crisis का वो है चाइनीज़ डेट का। श्रीलंका ने तो कर्ज लिया ही है अलग अलग देशों से, अलग अलग संस्था से, लेकिन उसमें चाइना एक बहुत ही बड़ा हिस्सा रखता है, पूरे कर्ज का लगभग टेन परसेंट के करीब रखता है, तो एक बहुत ही बड़ा अमाउंट होता है। तो जो जिस शर्त पे कर्ज लिया गया श्रीलंका से, श्रीलंका ने जो चाइनीज चाइना से लिया है वो बहुत ही कड़े शर्तों पे लिया गया कर्ज है, जो वो अभी रिपे नहीं कर पा रही है चाइना को। तो ये एक बहुत ही बड़ा कारण है और लोगों के द्वारा बताया भी जा रहा है कि चाइना से कर्ज लेना, क्योंकि चाइना एक ऐसा कंट्री है जो किसी ना, जो ऐसे देश होते हैं जिनको कर्ज की पैसों की ज़रूरत होती है, उनको पैसे दे के उनको कहीं ना कहीं दबाव डालने की कोशिश करते हैं और उनका बहुत सारे उनके इंटरनल अफेयर्स में घुसने की कोशिश करते हैं। तो एक बहुत ही बड़ा कारण रहा है इस फाइनेंशियल और economic crisis का श्रीलंका का। पांचवा जो कारण है वो है लैक ऑफ essentials का, यानी कि ज़रूरत के सामानों का कम होना और सामान का महंगा होना। ज़रूरत की जो सामान है जैसे कि खाना हो गया, फूड हो गया, fuel हो गया, जैसे कि पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया और फिर medicine हो गया, तो ये सब जो चीज़ों है जो श्रीलंका में, इन सब चीज़ों की कमी हो रही है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट के पास पैसे ही नहीं है कि वो इंपोर्ट कर पाएगी। तो ये जब चीज़ें कम होती है किसी भी देश में तो वहाँ पे एक पैनिक का सिनेरियो होता है, क्योंकि लोग लाइन लगा के पेट्रोल पंप पे पेट्रोल ले रहे हैं और फिर भी उनको नहीं मिल रहा है, क्योंकि वहाँ पे जो शॉर्टेज हो गया है, वहाँ पे वो जितना लोगों को चाहिए वो डिमांड पूरा ही नहीं हो पा रहा है। तो ये जो डिमांड और सप्लाई का जो जो गेम होता है उसको कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ऑफ श्रीलंका फुलफिल नहीं कर पा रही है, जिससे ये जो पैनिक है और भी बढ़ता जा रहा है, लोगों में आक्रोश बढ़ता जा रहा है। छठा जो कारण है वो है इन्फ्लेशन का बढ़ना। तो क्योंकि महंगाई बढ़ रहा है और शॉर्टेज हो रहा है सामानों का, तो सामान महंगा भी है और कम भी है, तो कहीं ना कहीं एक बहुत ही बड़ा कारण है। गवर्नमेंट ऑफ श्रीलंका की तरफ से बताया भी गया है कि जो उसके सेंट्रल बैंक है वो हर संभव कोशिश कर रहे हैं। बीस साल में श्रीलंका के जो सेंट्रल बैंक है उसने बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट हाई किया है कि इन्फ्लेशन को सही कर पाए, इन्फ्लेशन को काबू कर पाए, लेकिन वो ऐसा करने में असफल रही है। और जो फाइनेंस मिनिस्टर की तरफ से बताया गया है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो बहुत ही जल्दी श्रीलंका में सत्तर प्रतिशत तक महंगाई जा सकती है, इन्फ्लेशन जा सकती है, जो एक बहुत ही बड़ा कंसर्न है किसी भी देश के लिए। सातवां जो कारण है वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगता है श्रीलंका का इस स्थिति में पहुंचने का, जो financial crisis, economic crisis और जो government instability का जो सामना कर रही है श्रीलंका, विद्रोह का जो सामना कर रही है श्रीलंका, उसका कहीं ना कहीं एक बहुत ही बड़ा कारण है वो Rajapaksa family है, जो प्रेसिडेंट है गोटबाया वो है। क्योंकि कहीं ना कहीं जो Rajapaksa family है वो पूरे सरकार को चला रही है, पूरे देश को चला रही है। तो किसी भी देश के लिए जब ऐसा होता है कि जो एक फैमिली पूरे गवर्नमेंट को रेगुलेट करती है, पूरे गवर्नमेंट को रन करती है, तो किसी भी देश के लिए ये एक डेंजर का साइन होता है। क्योंकि अगर कोई फैमिली पूरे गवर्नमेंट को, पूरे देश को चला रही है तो वहाँ पे वो जो आठवां कारण निकल के आता है वो करप्शन का आता है। क्योंकि जब कोई एक फैमिली पूरे गवर्नमेंट को रन कर रही है तो वहाँ पे करप्शन का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। वही श्रीलंका में भी देखने को मिला है कि जो Rajapaksa family है वो अपने मन मुताबिक अपने जो उनके जो फ़ायदे के लिए उन्होंने वो कदम उठाया, लोगों के लिए क्या वो सही कदम उठा सकते थे, कैसे वो जो महंगाई बढ़ रहा था, शॉर्टेज सामानों का जो इसेंशियल सामान है उनका जो शॉर्टेज हो रहा था, फॉरेन रिजर्व जो कैश है वो कम हो रहा था, तब उन्होंने ध्यान नहीं दिया कि कैसे इसको सही किया जा सकता है, लेकिन वो सिर्फ अपने स्वार्थ को देख रहे थे। तो किसी भी सरकार के लिए, किसी भी देश के लिए एक फैमिली बहुत ही डेंजर हो सकता है। और आठवां जो कारण इसी से निकल के आता है करप्शन का। तो एक फैमिली और करप्शन, तो जहां एक फैमिली राज करेगी वहाँ करप्शन होगा ही और वहाँ पे इनस्टेबिलिटी होगा, वहाँ पे लोगों में आक्रोश होगा, तो उसी का सामना श्रीलंका कर रही है। तो बहुत बड़े कारण में से एक है ये Rajapaksa family और ये करप्शन जो है, क्योंकि उन्होंने कोई ऐसे स्टेप्स नहीं लिए जिसको काबू कर पाए, महंगाई को काबू कर पाए, इन्फ्लेशन को काबू कर पाए, जो शॉर्टेज हो रही है सामानों की उसको काबू कर पाए। तो आपको क्या लगता है इस जो आठ जो मैंने कारण बताए हैं इस इकोनॉमिक और financial crisis का श्रीलंका का सबसे बड़ा जो कारण है, आपको क्या, आपके नज़र में वो कौन सा है, या आपको लगता है कि ये आठों जो कारण है वही कारण है, या कोई आपको लगता है कि कोई और भी कारण है जो मैंने इस वीडियो में मिस किया है, ज़रूर कमेंट करके बताएं। और ये वीडियो कैसा लगा है, क्योंकि इस तरीके का मैंने पहला वीडियो इस चैनल पे अपलोड किया है, तो ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताएं। ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो और भी ऐसे वीडियोज़ आएंगे फ्यूचर में। और ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, क्योंकि जितना आप लाइक करेंगे शेयर करेंगे, यूट्यूब का एल्गोरिदम है कि और भी लोगों तक इस वीडियो को रीच करेगा। तो और ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, और यहाँ तक आपने इस वीडियो को देखा इसके लिए आपका धन्यवाद। और ऐसे ही ढेर सारे एजुकेशनल कंटेंट देखने के लिए, फाइनेंस से related, stock market, mutual fund, personal finance से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यहाँ तक आपने इस वीडियो को देखा इसके लिए आपका धन्यवाद।